Hello guys, welcome back to my channel smart study. Guys, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर थ्री करेंगे, जो कि क्लास एट्थ की है और विषय है हिंदी। ये worksheet थर्टीन अप्रैल 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं वर्कशीट। ये वर्कशीट जो लास्ट ईयर वर्कशीट आई थी, सेम वही वर्कशीट अब आई है। तो आप चाहे उस वीडियो से कर लीजिए, चाहे यहाँ से कर लीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट। पिछले कार्यपत्रक में हमने पढ़ा था कि बदलू गांव की लाख की चूड़ियाँ बनाने का काम करता है। वह लेखक को सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बनाकर देता था। वह चूड़ियों के पैसे नहीं बेचता था, बल्कि उसी अभी तक वस्तु विनिमय का तरीका था। मतलब वो क्या करता था, चूड़ियों के पैसे नहीं लेता था, कुछ वस्तु उसको चूड़ियाँ देकर कोई वस्तु ले लेता था, अनाज ले लेता था। इस इसे हम क्या कह रहे थे, वस्तु विनिमय। संसार में बदलू को किसी भी चीज़ से चिढ़ नहीं थी। अगर किसी चीज़ से चिढ़ थी तो वो थी कांच की चूड़ियाँ। यदि किसी भी स्त्री के हाथों में उसे कांच की चूड़ियाँ दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कुड़ जाता था। मतलब उसे बहुत गुस्सा आता था जब कोई कांच की चूड़ियाँ पहनता था। क्यों? क्योंकि वो इतनी मेहनत से चूड़ियाँ बनाता था और कोई लाख की चूड़ियाँ ना पहन के कांच की चूड़ियाँ पहनता था तो उसे गुस्सा आ जाता था। कभी कभी तो दो चार बातें भी सुना देता था। इतना हम पिछली वर्कशीट में कर चुके हैं। अब हम देखते हैं आगे। मुझसे तो वह घंटों बातें किया करता था। कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछता, कभी मेरे घर के बारे में और कभी यूं ही शहर के जीवन के बारे में। मैं उससे कहता कि शहर में सब कांच की चूड़ियाँ पहनते हैं तो वह उत्तर देता, शहर की बात और है लल्ला, वहाँ तो सभी कुछ होता है। वहाँ की औरतें अपने मर्द का हाथ पकड़कर सड़क पर घूमती है। क्योंकि ये देखो गाँव में रहता था, वो गाँव के माहौल में रहता था, तो उसे शहर का माहौल थोड़ा अलग सा लगता था। तो वो कहता था शहर में तो सब कुछ चलता है, फिर उनकी कलाइयाँ नाजुक होती है ना, लाख की चूड़ियाँ पहनेंगी तो मोच आ जाएंगी। मतलब उसे गुस्से में वो टोंट मारते हुए कह रहा है कि अगर वो कांच की चूड़ियाँ लाख की चूड़ियाँ पहनेंगी ना तो मोच आ जाएंगी उनकी। कभी कभी बदलू मेरी अच्छी खासी खातिर भी करता था। जिस दिन गाय के दूध होता तो वह सदा मेरे लिए मलाई बचा कर रखता। अगर गाय का दूध होता तो मलाई बचा कर रखता। आम की फसल में से रोज़ आम यहाँ से दो चार आम खा आता था। परंतु इन बातों के अतिरिक्त जिस कारण मुझे अच्छा लगता था वह था कि वह रोज़ मेरे लिए एक दो गोलियां बना देता था। कांच की लाख की क्या करता था वो गोलियां बना देता था। मैं बहुधा हर गर्मी छुट्टी में अपने मामा के यहाँ जाता था और एक आधे महीने वहाँ रहकर स्कूल खुलने के समय ही वापस आता था। परंतु दो तीन बार मैं अपने मामा के यहाँ गया होऊंगा, तभी मेरे पिता एक दूसरे शहर में बदली हो गई और एक लंबी अवधि के लिए मैं अपने मामा के घर नहीं जा सका। क्या कह रहे कि पहले तो जाता था, लेकिन दो तीन बार ऐसे दो तीन बार तो गया, लेकिन उसके बाद उसके पापा का जो ट्रांसफ़र है वह कहीं और हो गया, उसके कारण वो अपने मामा के घर नहीं जा सका। तब लगभग आठ दस वर्षों के बाद जब मैं वहाँ गया तो इतना बड़ा हो गया था कि लाख की गोलियों में मेरी रुचि ही नहीं रह गई थी। अतः गांव के लोग भी कई दिनों बाद मुझे बदलू का ध्यान ही नहीं आया। जब वो बहुत टाइम के बाद में गया, आठ वर्षों के बाद गया, तो उसे बदलू का ध्यान ही नहीं आया। इसी बीच मैंने देखा कि गांव की लगभग सभी स्त्रियां कांच की चूड़ियाँ पहनी हुई थी। विरले भी हाथों में मैंने कांच की चूड़ियाँ देखी। मतलब सभी के हाथों में क्या हुआ, उसने कांच की चूड़ियाँ देखी, विरले मतलब कुछ ही हाथों में उसने क्या देखी, लाख की चूड़ियाँ देखी। तभी एक दिन सहसा मुझे बदलू का ध्यान आया। बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा की छोटी लड़की आंगन में फिसल कर गिर पड़ी और उसके हाथ की कांच की चूड़ी टूटकर कलाई में घुस गई और उससे खून बहने लगा। हुआ समझे कि वो क्या कह रहा है कि भाई बरसात में उसकी मामा की लड़की फिसल गई जिससे कांच की चूड़ी उसे लग गई। मेरे मामा उस समय घर पर नहीं थे, मुझे उसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी। तभी सहसा मुझे बदलू का ध्यान आया। मतलब वो जब पट्टी कर रहा था उसने चूड़ी देखी तब उसे बदलू का ध्यान आया। मैंने सोचा कि उससे मिला हूँ, अतः शाम को मैं घूमते घूमते उनके घर गया। बदलू वहीं चबूतरे पर नीम के नीचे एक खाट पर लेटा हुआ था। तो बदलू का जो घर था वो उसके घर गया तो बदलू वहीं था। आगे हम देखेंगे अगली वर्कशीट में। अब हम इसके करते हैं क्वेश्चन आंसर। पहले हम शब्दार्थ देखते हैं। मर्द मतलब कि पति, नाजुक मतलब कोमल कलाई, जैसे कोमल कलाई का है ना, खातिर मतलब मेहमान नवाजी, किसी की खातिरदारी करना, बहुधा हमेशा, अवधि समय, रुचि लगाव, विरले मतलब बहुत कम ही कांच की चूड़ियाँ दिखती थी हाथ में ना, लाख की चूड़ियाँ, सहसा एकाएक, खाट मतलब चारपाई। ये शब्दार्थ भी आप अपनी नोटबुक में लिखेंगे। अब देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, गांव में रहते हुए भी लेखक को बदलू का ध्यान क्यों नहीं आया? देखो वो इतने साल के बाद गया था और उसे अब जो लाख की गोलियां थी उनमें भी कोई इंटरेस्ट नहीं रहा था, इसीलिए उसका ध्यान नहीं आया। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए आंसर क्या कहता है, गांव में रहते हुए भी लेखक को बदलू का ध्यान इसलिए नहीं आया क्योंकि वह अब इतना बड़ा हो चुका था कि लाख की चूड़ियों में उसकी कोई रुचि नहीं रही थी। अब उसको लाख की चूड़ियाँ, पहले वो खेलता था लाख की चूड़ियों से, लेकिन अब उसका इंटरेस्ट नहीं रहा था, इसीलिए उसे बदलू का ध्यान नहीं आया। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर टू। प्रश्न नंबर टू, बदलू लेखक से घंटों क्या बातें करता था? क्या बातें करता था? उसकी पढ़ाई की, उसकी शहर की, ये सब बातें पूछता था वो। तो आइए करते हैं आंसर। तो देखिए आंसर क्या है, बदलू कभी लेखक की पढ़ाई के बारे में पूछता, कभी उसके घर के बारे में और कभी यूं ही शहर के जीवन के बारे में। तो बदलू ये सब चीज़ें जानना चाहता था, पढ़ाई कैसे है, शहर में घर कैसे हैं, शहर का जीवन कैसा है, इसीलिए वो घंटों बैठ के बातें किया करते थे। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन, घर में मेहमान आने पर आप उनकी मेहमान नवाजी कैसे करेंगे, सोच कर लिखिए। जब आपके घर कोई आता है तो उसकी मेहमान नवाजी कैसे करेंगे? उन्हें आने के आने के बाद बैठने के लिए कहेंगे, नाश्ता पानी पूछेंगे, उनसे बातें करेंगे, इसी तरह हम उनको मेहमान नवाजी करते हैं। आप किस तरह से करेंगे आप यहाँ पे वो लिखिएगा। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। आंसर नंबर तीन देखेंगे, घर में मेहमान आने पर हम मेहमान को बैठने के लिए कहेंगे, नाश्ता कराएंगे, खाना खिलाएंगे और उनसे बातें करेंगे। और और अगर आप इसमें और कुछ करना चाहते हैं कि उनसे बातें करेंगे, उन्हें आ, उन, यही करते हैं मोस्टली तो हम कि पहले बैठने के लिए कहेंगे, फिर पानी देंगे, नाश्ता कराएंगे, खाना खिलाएंगे और उनसे बातें करेंगे। अगर आप इसमें कुछ और ऐड करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर लिख सकते हैं। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर फोर, अपने मित्रों या भाई बहन से बातचीत करके लिखिए कि लाख की चूड़ियों के अतिरिक्त क्या क्या चीज़ें बनती हैं। लाख से क्या क्या बनता है? देखो कड़े बनते हैं, सजावट का सामान बनता है और क्या बनता है, अपने भाई बहन से बात करके लिखिए। तो आइए देखते हैं इसका आंसर हम।
तो देखिए आंसर, लाख की चूड़ियों के अतिरिक्त लाख से कड़े, विभिन्न प्रकार के सजावटी डिब्बे, सजावटी पेन, गले के हार, झुमके व विभिन्न प्रकार के गहने बनाए जाते हैं। तो ये है आंसर नंबर फोर। आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। ये वर्कशीट सेम थी। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और मेरे चैनल के साथ बने रहिए। Thank you.